हेलो दोस्तों, मैं हूं dinesh k vohra, channel 5 hindi पे आपका स्वागत है। एक अच्छी खबर, बहुत अच्छी खबर, आपकी रोटी का रंग बदलने जा रहा है। आप रोटी जो गेहूं की खाते हैं, कौन से रंग की है? सुनहरे रंग की रोटी, सुनहरे रंग का गेहूं। अब धीरे धीरे बदलाव आ रहा है। भारत के कृषि वैज्ञानिकों ने, जी हाँ, एग्रीकल्चरल साइंटिस्ट ने कुछ ऐसा कर दिखाया है कि आपकी रोटी का रंग बदल जाएगा। ये रोटी अब ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स के साथ आएगी, ज़्यादा पोषक तत्वों के साथ आएगी। ये रोटी पावरफुल होगी। ये रोटी ऐसी होगी जो आपके कई रोगों का इलाज कर सकती है। दो हज़ार दस ग्यारह के दौरान में जापान से प्रेरणा लेके ये नई रिसर्च स्टार्ट हुई और रिसर्च स्टार्ट होती है national agri and food biotechnology institute Mohali Punjab के अंदर। और वहाँ पे उन्होंने करीब करीब ये नौ साल लगाकर वहाँ पे तीन नई किस्में गेहूं की, वीट की डेवलप की। वही तीन नई किस्मों को तीन नए रंग दिए गए, नीला रंग ब्लू, बैंगनी पर्पल, ब्लैक काला। जी हाँ, तो इनके खाने से आपकी बॉडी में जाएंगे न्यूट्रिएंट्स बहुत ज़्यादा। ये तीन प्रजातियां, और इसका ऑलरेडी ट्रायल स्टार्ट हो गए हैं। ट्रायल हो रहे हैं पंजाब के पटियाला में, जालंधर में और मध्य प्रदेश के आपके विदिशा साइड में। सात सौ एकड़ से ज़्यादा में ट्रायल चल रहे हैं। चूहों के ऊपर भी ट्रायल्स पूरे हो चुके हैं और कामयाब रहे हैं। इसमें आपको क्या एक्स्ट्रा मिलेगा? अब एक चीज़ होती है एंथोक्यानिन, या इसको कई बार कहा जाता है कि एंथोसायनिन भी कहा जाता है इसको। ये जो एंथोसायनिन होता है, ये जो, जो सीड होता है, गेहूं का एक सीड है, उसकी आउटर लेयर में होता है और इसका ये एक एंटीऑक्सीडेंट है और इसके द्वारा बहुत सारी बीमारियां रुक सकती हैं, जैसे कि कार्डियोवैस्कुलर डिसीज़ यानी कि हार्ट डिसीज़, दिल की बीमारी, डायबिटीज़, मधुमेह, इन्फ्लेमेशन, कैंसर, ओबेसिटी यानी कि मोटापा, एजिंग यानी कि आपकी उम्र रुक सकती है। और फूड इंडस्ट्री के अंदर ये जो नई किस्में आई हैं तीन, इन्होंने पूरी दुनिया में चमत्कार कर दिया है। भारत के वैज्ञानिकों को इसके लिए साधुवाद और बहुत बहुत बधाई कि उनको इसमें बहुत बड़ी सफलता मिली है। इस काम को करीब नौ दस साल लग गए रिसर्च करते हुए मोहाली के अंदर पंजाब में, लेकिन आखिरकार उन्होंने इसमें कामयाबी पा ही ली। अब ये इतने ज़्यादा जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो उसको अगर कंपेयर करें हम नॉर्मल वीट के साथ, तो आप देखेंगे कि नॉर्मल वीट में जो ये जो एंथोसायनिन होता है ये फाइव पीपीएम होता है। जी हाँ, इसकी मात्रा वो एक मेजरमेंट है, साइंटिफिक मेजरमेंट है, वो फाइव पीपीएम होता है। जबकि जो पर्पल गेहूं है उसमें होता है फोर्टी पीपीएम यानी कि आठ गुना ज़्यादा, और जो ब्लू है उसमें अस्सी पीपीएम यानी कि सोलह गुना ज़्यादा, सिक्सटीन टाइम्स मोर। और काला गेहूं तो आपके लिए एकदम वरदान लेके आएगा, हंड्रेड एंड फोर्टी पीएम।
और ये हो जाएगा करीब करीब 18 टाइम्स, 18 नहीं बल्कि 20 और 8 समझिए 28 टाइम्स मोर। जी हाँ, तो काला गेहूं जो होगा 28 टाइम्स ज्यादा पावरफुल होगा आपके नॉर्मल गेहूं के जिसे आप खाते हैं, और इससे आपका वजन भी नहीं बढ़ेगा, इससे आपको न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा मिलेंगे और कितनी ही बीमारियों को रोकने में कामयाबी मिलेगी। तो अब ये गेहूं जिसे कई बार लोग आजकल चावल भी खाते हैं, ब्लैक राइस है, ब्राउन राइस है, वो ये सोच के कि इससे फैट नहीं बढ़ेगा और मोटे नहीं होंगे और ये बॉडी के लिए अच्छा है, लेकिन बहुत सारे इलाके ऐसे हैं हिंदुस्तान के जहाँ पे चावल कम खाया जाता है और रोटी गेहूं की ज़्यादा खाई जाती है। बांग्लादेश में भी ऐसे ही है, पाकिस्तान में है, बहुत सारे दुनिया के मुल्कों में है। तो ये जो तीन नई गेहूं की किस्में आई हैं वीट की, ब्लैक आई है, ब्लू आई है, पर्पल आई है, ये एक चमत्कार है। अब इसके बारे में बताया गया है कि एक एकड़ में जो नॉर्मल आपका जो सुनहरा गोल्डन गेहूं होता है वो 24 क्विंटल करीब पैदा होता है इंडिया के अंदर, जो एवरेज है। लेकिन ये जो रंगीन गेहूं आ रहा है, कलर्ड गेहूं जो आ रहा है तीनों, तो इसकी पैदावार 17 से 20 क्विंटल हो सकती है, करीब करीब आप समझिए 20 से 30 परसेंट कम। लेकिन ये दूसरे गेहूं के मुकाबले थोड़ा सा महंगा होगा, थोड़ा सा कॉस्टली होगा, लेकिन कोई बात नहीं, कॉस्ट देने को हर भारतीय तैयार हो जाएगा, बाकी लोग तैयार हो जाएंगे, क्योंकि न्यूट्रिएंट्स, पोषक तत्व ज़्यादा मिलेंगे, सेहत अच्छी रहेगी, दिल की बीमारी कम होगी, डायबिटीज़ कम होगी, वजन कम बढ़ेगा, कैंसर की बीमारी नहीं होगी और बहुत सारी बीमारियों से छुटकारा मिलेगा। यही नहीं बल्कि इस खोज का फ़ायदा दुनिया की सभी मुल्कों के जो वासी हैं, जो रेसिडेंट्स हैं, नागरिक हैं, उनको होगा। बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल, श्रीलंका। तो भारत के वैज्ञानिकों की ये एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी उपलब्धि, इसके लिए उनको बहुत बहुत साधुवाद, बहुत बहुत बधाई हमारी ओर से कि उन्होंने बहुत अच्छा कार्य किया है। इसकी जो एक्सपर्ट्स थी, जो चीफ थी डॉक्टर मोनिका थी, उनको भी बधाई और उनकी पूरी टीम को बधाई कि उन्होंने पहली बार गेहूं के क्षेत्र में कलर्ड गेहूं, जी हाँ, कलर्ड गेहूं का आविष्कार किया, इनोवेशन किया है, नई रिसर्च हुई है, तो इसके लिए उनको बहुत बहुत मुबारकबाद। And we are all proud of the scientist who have been involve in developing these three varieties, the black, blue and purple, which is having more nutrients. So uh, इस अंक में सिर्फ इतना ही। तो ये अच्छी खबर थी आप तक हमें हमने पहुंचाई। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ये आपका ही चैनल है। शुक्रिया आपका।